Hello students, welcome to Magnet Brain. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे से होंगे. Myself, Nisha Verma from Magnet Brain. Students, Magnet Brain एक ऐसा YouTube चैनल है जहाँ पे आपको Kindergarten, मतलब KG से Class 12 तक आपको सारे Slavers का वीडियो मिलेगा. और हाँ students, यहाँ पे आपको Teachers एक दो चैप्टर पढ़ाके, फिर बाद में आप से किसी पेमिन्ट या सब्सक्रिप्शन की डिमांड बिलकुल नहीं करते हैं Because Magnet Brain is totally a free of cost channel. यहाँ से पढ़ने का आपको कोई भी पेमिन्ट नहीं करना पड़ता. Okay? तो चलिए हम आज का अपना इंट्रस्टिंग सा टॉपिक स्टार्ट करते हैं And what is the name of the topic? Yes! Animal and their sounds. Sounds क्या होता है? उनकी आवाजें. है ना? Students, अभी मैडम बोल रही हैं आपको Hi, Hello और सब कुछ बोल रही हैं आपको मैडम की आवाज सुनाई दे रही है? अब बताई अब. अब सुनाई दी? तो अगर हम कुछ बोलते हैं हम कुछ आवाजें निकालते हैं तो वो हमें सुनाई देता है, है ना? हम आवाजों के थुरू एक दूसरे से communicate करते हैं, right? और अनिमल्स जो होते हैं, जानवर ये भी एक दूसरे से communicate करते हैं, है ना? लेकिन इनकी language अलग होती है ये अलग-अलग टाइप की आवाजे निकालते हैं ये टेक आउट डिफरिंट डिफरिंट साउंड्स हर अनिमल का अपना डिफरिंट साउंड होता है अलग अवाजे होती है, ठीक है? तो इस मज़ेदार वीडियो में आप उनकी साउंड सुनेंगे और फिर आप बताएंगे ये किस का साउंड है ठीक है स्टूरेंस, तो चलिए स्टूरेंस, हमें Mr. Ben मिलेंगे आप जानते हैं Mr. Ben को Mr. Ben हमें बहुत सारे आइनिमल के पास लेके जाएंगे और उनके साउंड सुनाएंगे ठीक है? तो चलिए स्टार्ट करते हैं Mr. Ben के साथ आवाजों की दुनिया में जानवरों की आवाजों की दुनिया में और के स्टूरेंस, तो ध्यान से सुनिये Yes So this is the sound of a horse ये किस की आवाज है? ये घोरे की आवाज है Right? तो a horse knee A horse knees Okay? A horse knees Right? So this is the sound of a horse Okay students, चलिए आगे बरते हैं Yes So this is camel and a camel grunts Camel क्या करता है? Grunts करता है And see This is the sound of a camel ध्यान से सुनिये Yes So this is the sound of a camel And camel क्या करता है students? Camel grunts Camel क्या करता है? Camel grunt करता है Okay? Camel grunts Camel grunts ठीक है? चलिए अब हम आगे बरते हैं Yes यह प्यारह साउंड किसका है? इस प्यारे से आनेमल का जिसे हम बोलते हैं Rat चुहा तो चुहा क्या करता है? A rat squicks A rat squicks A rat squicks चु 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 ध्यान से सुनिये Yes So this is the sound of a rat आपने देखा होगा आपके घर में राथ को कभी चु-चु-चु-चु-चु-चु-चु की आवाज आती है ठीके? तो वो sound किसका है? वो राथ का sound है और उसके sound को हम बोलते हैं Squicks ओके? चलिए आगे बढ़ते हैं Yes So students, this is a sound of a donkey Donkey क्या करता है? A donkey braze, look here A donkey braze This is the sound of a donkey Gadha, धैचू, धैचू, धैचू Yes, so a donkey Braze, आगे बढ़ते है Yes, so This is the sound of a frog Tar, tar So always remember जबी भे आपको ये tar, tar की आवाज आए Samaj जाए This is the sound of a frog A frog के sound को हम बोलते है Crooks A frog, crooks Okay student, चली आगे बढ़ते है Yes, so this is the sound of a goat Okay, बकरी मैं, मैं Right, yes So goat के sound को हम बोलते है Bleats Okay, a goat bleats Okay students So this is the sound of a goat A goat bleats Right Right, चली आगे बढ़ते है Yes, this is a very common sound And this is the sound of a dog So a dog barks ठीक है? Boo-woo So this is the sound of a dog और dog हमेचा क्या करता है बार्क करता है Right So the boo-woo sound is of dog The dog barks Right student चली आगे बढ़ते है Yes So student, this beautiful sound is of a bird चू-चू-चू-चू-चू यह किसका आवाज है? यह चिडिया की आवाज है Okay student So this is a sound of a bird So bird के sound को हम क्या बोलते है चर्प्स So a bird और a sparrow चर्प्स Okay student So this is the sound of a sparrow चिडिया और यह बहुत ही common bird है जो हमें हमारे घर के आसपस दिख जाती है हम इसे क्या बोलते है student Sparrow और sparrow का sound होता है चर्प्स So a sparrow चर्प्स ठीक है student चली आगे बढ़ते हैं The next animal Yes So elephant So elephant का sound क्या होता है Trumpet Yes A very loud sound तो यह elephant जो sound निकालते हैं उसे हम क्या बोलते है Trumpets Okay student So an elephant Trumpets Right चली आगे बढ़ते है Yes So this is a sound of a duck Okay student Duck क्या करती है Quack Quack So a duck quacks Right student Quack quack So always remember Duck का sound क्या होता है Quack Okay student चली आगे बढ़ते है Yes Listen to this properly Yes So this is the sound of an owl Ullu So owl क्या करता है Owl के sound को हम बोलते है Hoots Okay So an owl Hoots Right student So owl जो sound निकालता है हम उसे बोलते है Hoots Right चलीए Listen to it Yes Yes और owl को हम एक और क्या बोलते है Students Night bird क्योंकि ये हमेशा रात को निकलता है Okay चलो आगे बढ़ते है Yes So listen to the sound of the next bird And it is Hen Murgi ध्यान से सुनो Yes So ये sound होता है Hen का जिसे हम बोलते है Clucks Right So a hen Clucks Okay A hen Clucks Yes Now Yes Yes ये sound है मुर्गे का Right A rooster Rooster क्या करता है Cock-a-doodle-doo Cook-a-doodle-doo So ये sound हमें सुनाई देता है Morning में और इस sound को हम बोलते हैं Cock-a-doodle-doo Right student चली आगे बढ़ते हैं Yes So student This is the sound of a cat Mew Cat Mews Okay See A cat Mews Now student Roar Yes So this is the sound of a lion Lion is a king of jungle Jungle का raja Raja Shere और शेर की आवज का होती है Shere Dhaarता है तो इस Dhaarani को हम बोलते हैं Students Roar Okay So a lion Roar Right students So this is the sound of a lion Roaring sound Right student So lion हमेशा क्या करता है Dhaarता है जिसे हम बोलते हैं Roar Right So students देखा आपने Sound of different different animals So students थीना वीडियो मज़दार हमने animals को देखा हमने उनके sounds को सुना भी और उन sounds को हम क्या बोलते हैं हमने ये भी देखा जैसे lion क्या करता है दहारता है और उसके दहार को हम बोलते हैं Roaring Right Dog क्या करता है वो वो लेकिन हम उसके sound को बोलते हैं Bark Right student So आप वीडियो को अच्छे से देखो Sounds को ध्यान से सुनो और उनके sounds के नाम भी याद करो Right student तो इस पूरे वीडियो को explanation आपको Magnet Bin की website पर मिल जाएगा जैसे ही आप class senior kindergarten choose करेंगे और उसमें आप animals and their sound choose करेंगे तो आपको वीडियो पूरा मिल जाएगा Right student So ये वीडियो में मिल जाएगा और भी पहले आपको कही वीडियो मिल जाएगे ठीक है और एक और good news है Magnet Bin का Hindi Medium का channel भी आ गया है Right और ये सारी facilities आपको Magnet Bin पर मिलती है यहाँ पर आपको kindergarten से class 12 तक online school education बिलकुल free में मिलती है students So वीडियो देखते रहो enjoy करो और अपने concepts clear करो Right student तो next वीडियो में हम बिलकुल एक और मज़ेदार interesting topic के साथ मिलेंगे students So till then bye bye Take care